Hello Dosto, I am Saarthak and you are watching Beyond Limits. So दोस्तों, JEE Main 2021 की डेट्स रिलीज़ हो चुकी है and as per the latest news इस बार एग्ज़ाम चार अटेम्प्ट्स में होगी। That would be in February, March, April and May. And secondly आपको uh, इस बार इंटीजर टाइप क्वेश्चंस में ऑप्शंस अवेलेबल होंगे कि that you can attempt any five questions out of ten, मतलब आपको टोटल नाइन्टी क्वेश्चंस में से सेवेंटी फाइव अटेम्प्ट करने। सो यहाँ से हमें अपने आप को किसी एक कैटेगरी में बाइफरकेट करना बहुत ज़रूरी है। यहाँ से दो ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स होंगे, एक वो जो JEE Advanced के लिए एस्पायर कर रहे हैं, IITs के लिए एस्पायर कर रहे हैं, एंड दूसरे वो ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स जिनका प्राइमरी फोकस JEE Main है। सो स्ट्रैटेजी because दोनों ही जने को JEE Mains देनी है तो बहुत अलग नहीं होगी, बट जो स्टूडेंट JEE Advanced के लिए एस्पायर कर रहे हैं, बस मैं उन्हें एक सजेशन देना चाहूँगा कि you focus on first attempt. आप फेब्रवरी वाला अटेम्प्ट अपनी पूरी ताकत से दो, then you secure decent percentile and then put all your attention on JEE Advance rather than आप तीनों अटेम्प्ट वापस से JEE Mains के दें। फॉर अ प्रैक्टिस आप अपियर उनमें हो सकते हैं, नो इशूज़, बट आपको अपना पूरा फोकस JEE Advanced पे डाल देना है because IITs में जाने के लिए आपको JEE Advanced में अच्छा स्कोर करना काफ़ी ज़रूरी है। एंड ये जो नया पैटर्न आया है इसको कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत क्रिटिसिज्म भी फेस करना पड़ रहा है, mainly from the group two students जो कि JEE Advanced के लिए एस्पायर कर रहे हैं। बट मैं उनसे यही कहना चाहूँगा कि देखो, अगर आपका फाइनल एम IIT है सो it doesn't matter कि अटेम्प्ट JEE Main में चार हो रहे हैं या पाँच, and it's particularly a good thing because इससे ये इंश्योर हो जाता है कि अगर कोई भी बच्चा फर्स्ट अटेम्प्ट के दौरान अगर कोविड नाइन्टीन से पॉजिटिव हो जाता है so he can appear for appear in next attempts, so it would be fairly good. So now coming on to the final strategy. दोस्तों, अब एग्ज़ाम काफ़ी पास आ चुकी है एंड अब हमें हमारी प्रिपरेशन को लास्ट गियर में डालने की ज़रूरत है। सो, हमें ये समझने की ज़रूरत है कि हमारी एग्ज़ाम डिमांड क्या करती है। JEE Mains does not demand कि आपको कोई पर्टिकुलर टॉपिक बहुत डेप्थ में आता हो, आपने उसके n number of problems practice कर रखे हो, बट it demands कि आपको सारे टॉपिक कवर्ड हो एंड आपको उनके important formulas and concepts with a minimal amount of practice आपने उस पर्टिकुलर टॉपिक में कर रखी हो। सो, इससे आप JEE Mains में काफ़ी अच्छा स्कोर कर सकते हैं। एंड एक प्रॉब्लम जो बच्चे काफ़ी फेस कर रहे हैं इस पर्टिकुलर मोमेंट ऑफ टाइम पे कि how to manage eleventh revision with the ongoing classes of twelfth. So इसके लिए आपको आपके शेड्यूल को सिस्टमाइज करने की बहुत ज़रूर, ज़रूरत है। पर्टिकुलरली uh, मैंने इस सिचुएशन को ऐसे हैंडल किया था कि I made a schedule कि मेरे को मेरा पूरे दिन का ये शेड्यूल रहेगा एंड I managed कि मैं एक से दो घंटा इलेवेंथ के रिवीजन को दूंगा and rest all the all the time of my day would be going in twelfth preparation. So इससे ये होगा कि आपका जो ट्वेल्थ का ऑनगोइंग टॉपिक्स है वो भी वीक नहीं रहेंगे एंड साथ साथ में धीरे धीरे इलेवेंथ का रिवीजन भी होता जाएगा and within a month you will find कि आपने आधे से ऊपर इलेवेंथ का रिवीजन कंप्लीट कर लिया है। बट यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट होने की ज़रूरत है because वो दो घंटे रिवीजन की यदि आपको देने हैं सो देने हैं, वहाँ पे आप बिल्कुल प्रोक्रेस्टिनेट नहीं कर सकते। So now coming on to the second point कि uh, कुछ ऐसे टॉपिक्स होते हैं जो JEE Advanced में नहीं पूछे जाते बट JEE Mains में पूछे जाते हैं एंड इसी कारण से कहीं ना कहीं कोचिंग्स में भी उन्हें इतनी फोकस के साथ नहीं पढ़ाया जाता। So in physics mainly they include communication system, semiconductor devices, magnetism, damping oscillation, E M waves और रेजिस्टेंस वाले चैप्टर में एक छोटा सा part colour code of resistor, जिसकी एक बहुत ही आसान सी ट्रिक होती है, B B Roy Great Britain very good wife. इसके, इस ट्रिक के थ्रू आप उस पूरी टेबल को लर्न कर सकते हैं। So now moving on to chemistry, we have chemistry in everyday life and environmental chemistry. Now amino acids chemistry में एक ऐसा पार्ट है जो JEE Advanced में भी है एंड JEE Mains में भी है, बट JEE Mains में रिपीटेडली एंड फ्रीक्वेंटली इससे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एंड अमीनो एसिड्स को याद करने की भी एक काफ़ी आसान ट्रिक होती है। If you want आप कमेंट बॉक्स में मेंशन करिएगा, मैं उस पर भी एक वीडियो बना दूंगा। Moving on to maths, in maths we have mathematical reasoning, statistics, binomial probability distribution, set relation and height and distance. Height and distance तो काफ़ी आसान होता है बट सेट एंड रिलेशंस में कई बार बच्चों को थोड़ी दिक्कत आती है। एंड यहाँ I would I want to highlight कि इन जो एक्सक्लूसिवली mains में टॉपिक्स आते हैं इनसे फॉर श्योर क्वेश्चन आएगा एंड ये कई बार काफ़ी आसान होता है। सो, हमें ये मार्क्स तो बिल्कुल भी लूज़ नहीं करने। So now moving on to the important thing कि हमें हमारी क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए just one month before the examination. So जब uh, आपकी एग्जाम में सिर्फ एक महीना बचा है, so now you have to start adjusting your biological clock according to the day of the examination, क्योंकि इस समय के अराउंड तक कहीं ना कहीं आपके एडमिट कार्ड्स आ गए होंगे या फिर आने वाले होंगे। So if your exam slot is in morning तो आपको सुबह जल्दी उठने की आदत डालनी है एंड नाइन टू ट्वेल्व के स्लॉट्स में पेपर अटेम्प्ट करने की एंड लगातार कंटिन्यूस सिटिंग देने की प्रैक्टिस uh, करनी है। And if your slot is in evening, so वही प्रैक्टिस आपको थ्री टू सिक्स वाले इंटरवल में करनी है। सो now यहाँ पे एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट आता है कि you should attempt at least fifteen papers.
And I mean literally at least 15, because paper attempt करने से ही आपको पता चलेगा कि आपकी प्रिपरेशन किस लेवल पे है एंड आप अभी भी किस, अ, टाइप के प्रॉब्लम्स में डिफ़िकल्टी फेस कर रहे हैं। एक और डाउट जो बच्चों को आ रहा है इस समय कि, अ, नए पैटर्न पे पेपर अटेम्प्ट करें कि 90 आउट ऑफ 75 वाले करें कि जो प्रीवियस ईयर है उन्हें अटेम्प्ट करें। सो आई पर्सनली प्रेफर कि आप प्रीवियस ईयर ही करें, बिकॉज किसी भी एग्ज़ाम में अच्छा परफॉर्म करने के लिए हमें उस एग्ज़ाम से एक लेवल ऊपर की प्रिपरेशन होना ज़रूरी होती है। सो या आप 75 क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करें इन 180 मिनट्स एंड उसमें अपना बेस्ट परफॉर्म करने की कोशिश करें, तो फाइन-, अ, फाइनली आप मेन एग्ज़ाम में अच्छा स्कोर कर ही लेंगे। एंड, अ, अ, एक महीने पहले अब आपको बिल्कुल रिविजन पे स्टिक हो जाना है and no need to go deep in the into the topics, और धीरे धीरे आपको शॉर्ट नोट्स पे, अ, शॉर्ट नोट्स पे रिलाई करना है। अगर आपने शॉर्ट नोट्स बना रखे हैं so it's well and good, but if you have not made short notes till now तो, अ, ट्राई, अ, रेफरिंग कुछ, अ, पब्लिकेशंस के आपको बुकलेट्स मिल जाएंगी जो आपको सारे चैप्टर्स की शॉर्ट नोट्स दे देते हैं, प्रेफर-, अ, प्रेफरेबली अरिहंत, वो मैं, मैं पर्सनली प्रेफर करता हूँ। सो उसके थ्रू आपको एक बेसिक आइडिया लग जाएगा चैप्टर का। And then, uh, analysis, analysis of paper is very very important. जैसे मैं पर्सनली ये करता था कि after attempting a paper for 3 hours मैं नेक्स्ट 3 आवर्स उसके एनालिसिस में डिवोट करता था, ताकि मैं पता लगा सकूं कि उस पर्टिकुलर पेपर में क्या-क्या लूप होल्स और क्या-क्या मिस्टेक्स मैंने करी, and then try to minimise them. So basically these are all things जो आपको बहुत ज़्यादा, अ, ध्यान में रखनी है। So now quickly summarising, bifurcate yourself कि आपका फोकस क्या है, JEE Main या JEE Advanced. Then 11th का रिवीजन बहुत अच्छे से प्लान करो with 12th ongoing. Then you have to focus on mains exclusive topic, उन्हें एक बार अभी ख़त्म करके रख लो, देन फाइनली उन्हें एग्जाम के 10-15 दिन पहले उठाना। And 1 month before examination at least 15 papers आपको देना बहुत ज़रूरी है। एंड मोर देन दैट उनका एनालिसिस काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। No need to go deep in दोनों topics, try to cover the syllabus. ऊपर से भी किसी टॉपिक में आपको थोड़ा ज्ञान होगा तो भी हो सकता है आपसे उसका क्वेश्चन बन जाए। एंड इसके बाद भी अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम्स आती है तो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन करें, मैं उनका, अ, ज़रूर से रिप्लाई करूंगा और हो सका तो उन पे वीडियो भी बना दूंगा। So like, share and subscribe Beyond Limits, ताकि आपको इतने अमेजिंग वीडियोस और देखते रहने को मिले। एंड खूब पढ़ो यार और मचा दो।